वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाले कोवरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजिए अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन ग्यारेक्टर जैनिवर को आफिस में काम करता है देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उन्हों ने ब्रेक अप कर लिया था पर वीकेंड पर जाकर व लिफ में चड़े, गाही से मिल से इसे यूक स्वेगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ मेए द्रॉइंग बनी थी गाही ने जिनिफंफर को ढाजा लिफ में अचिनाक से लिफ बरन हो जाती है , लिफ में इलक्रिसिटी थी पर फिर भी कोई बटन काम कर रहा था इन्होंने अलाम वेकरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वक नहीं कर रहा था लिफ में जेनिफर ने कैमेरे को नोटिस किया कैमेरे में वे वेकरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी कहल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ्ट में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे सैटरेडे संडे और दो दीन की छुट्टी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ्ट के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने का आकी कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है गाय को अचानक से आईडा है कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो छुक कर जेनिफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राया कि आपर कुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीद गया और जेनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी फ्लाइट उसने मिस कर दिया है वो गुसा हो गे और सारी चीजों को गालिया देने लगे उसे बैस लगी थी तो गाया ने उसे अपनी बॉटल दी जेनिफर उसका पानी बेने से मना कर दिया पर गाया ने कहा हमारे पास एक तो एपानी है दूसरी वाइन की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मज़ाग में कहता है वाइन की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिवर ने भी अपनी पर्स से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते हैं उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को एस जेश चर एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंटे पीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरीके से टॉलेट करना उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बॉटल दी कहा कि एक नैचरल चीज़ है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूटने के लिए गएती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एक्सेप्ट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लीफ में जो ड्राइंग बनी थी उसी ड्राइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी girlfriend वेगराने है जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को call करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे surprise देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों realize करते हैं कि वो कितने same है गाय ने फिर wine की bottle खोल ली time pass करने के लिए दोनों एक दूसरे की drawing बनाने लगते है गाय ने जैनिफर की बहुत ही अच्छे से drawing बनाई थी पर जैनिफर उसके एक funny से drawing बनाती है जैनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो picture बनाई इसे में मेरी profile picture रहूंगी बाते करते करते खाने पर discuss करने लग गये तुमने भुगे थे तो जैनिफर ने कहा कि subject हम change करते है अलग-अलग topic पर discuss करते हुए एक दुसरे के partner के साथ crazy story बताने लग जाते है जैनिफर गहती है कि एक बार में मेरी boyfriend के साथ library में intimate हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक cover करती है हम एक बाद drive उपर गए थे वही पर intimate हुए थे यह सब बताते हुए उसे जैनिफर के लिए feelings आ गए जैनिफर को भी इससे कोई भी problem नहीं था फिरे दोनों यही पर intimate हो जाते है intimate होने के बाद गाई ने जैनिफर से गा यह तुमारे प्यार में पढ़ सकता हूँ यह पाद जैनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उसे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना जाती थी गाई को इस बात ने बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचू थी एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवेल चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जुट कहा था किसी बिल्डी में अकाउंटन्ट है उसने कन्वैस किया कि सब कुछ मैंने प्लैन किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जानने के लिए चांच चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पह जानने इसी वज़े सो उसने सब कुछ किया था वो अपने बॉकिट से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंग कर दिया जेन जेनिफर गुसा होकर अपने शूर से गाये को अनकॉंशेस कर देती है उसे चेक करने के लिए पर गाये कॉंशेस था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जेनिफर के होश में आने के बाद गाये उससे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहां लिफ में हमारे बीच मे जो गिफ लाया था कि गाये ने चेक किया, इसमें एक अच्छा सा शर्ट है जो गाये पहन लेता है, गाये के बास भी एक गिफ्ट है, जिसमें सीगार, लाइटर और एक कटर है, गुस्षे में गाये ने लीफट का एक लाइट तोड़ दिया, फिर उसे आईडिया आता है, कि है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुम्हें उपन कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जनीवर ने कहीं वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूँ गय भी फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जनीवर उपर आके उपर आने के बाद जनीवर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जैनीवर ज़रा ज़्यादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़नी वाली थी तब नीचे से गाया और उसे में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनीवर होश में आ गई लिफ्स तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वर्क नहीं करेगा हमने बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनीवर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गयती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना प क्यों है कि मैं हर देखता था तुम बहुत ब्यूतिफुल थी क इस सब्वजह से मैं कभी भी तुमें अप्रोश नहीं कर पाथा हमें हमेरेश안 से सक्वरिक गाड नहीं था मैं एक्टॉल ने अक अकांटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टॉरी मैंने तुमें बत स्लोली स्लोली उसके financial situation खराब हो गे और उसे security guard का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी old life को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ plan किया Nixon में हम देखते है कि मैट के साथ काम करने वाला security guard ये अपनी girlfriend को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने नहीं वाला था पर girlfriend को यहाँ लेकर आया वो notice करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने camera में जैनिफर और गाय करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे help की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तबी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी body रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने shower लिया कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने friend की girlfriend को उसने notice किया वो इसके boyfriend के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया girlfriend ज़ला suspicious होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मा डालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जैनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो लेकर गया वो थ्रैश कान में पेट्रोल वेगरा डाल कर जैनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंग खोलता है तो जैनिफर जिन्दा थी उस पर हमला कर देती है ज रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाय को उसने मार डाला गाय को इडिस बिट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डाल दिया इसे के साथ यह मूवी एंड हो गए अगर आपको यह वीडियो अच लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमी मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये